मानने सभापती महदे, ये जो अभी वाशन है, राजस्तान की जनता जानना चाहती है, कि आपने 2003-2008 के दोरान 22,000 करोड के गोटाले का अरोब लगाया था, और सरकार बनने के तूरंत बाद में आपने बातू कमिशन का गठन किया था, आज आपका ये दस्तावेज उन 22,000 कर अरोड के गोटाले पर चुप कियो है, कोई बात इस पर क्यों नहीं कह रहा है, आप Zero Tolerals के लोगे, आप क्यों नहीं कह रहे है कि हम उस अच्चाई को सामने लाएंगे, और ये पिछली सरकार में खान गोटाला हुआ, ए एंटी करप्शन के लोगों ने बड़े से बड़े इसा भी वाक्ता को टाला, ये कोई बात नहीं होती है, आपने इसमें कहा, कि हम बदले की भावना से काम नहीं करना चाहते हैं, बदले की भावना से काम करने का कोई नहीं कह रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हो रहा है, कि जब तेरा समय हो तू कर, हमारा समय होगा जब करेंगे मानने सभापती मोद है इसलिए लोगों ने राज नहीं बंद रहा है लोग आप से परिणाम चाहते हैं कि जिस वेक्ति ने भी मैं आपको एक किस्सा बताऊं यहां मानने सदसी भी एक बेटे हुए हैं पिंडवाडा मैं बनास के रेलवे स्टेशन मरे गोवन और उसके बाद जो जमीनवापती में आनी है इस सरकार ने उसका कंवर्जन कर दी और कॉमर्शिल कर दिया और कॉमर्शिल कर दिया नियम विरुद बहां तक तो ठीक था उसके अगले साल उस कॉमर्शिल की इनों ने डील सी डेट पचास परसेंट बढ़ा दी पचास परसे इतने उदार के तत्काल प्रभाव से साथ दिन के अंदर वो सो दुगनी करके कॉमर्शियल रेट भेज दिया अब जिसको अबापती के लिए चार करोड रुपे मिलना था आज वो 28 करोड रुपे प्राप्ट करने के अफ़ार होगे और मानने सभापती महदे भारतिये जनता पार्टी के उस जीले में जितने चुने हुए नुबहिंदाई थे कलेक्टर समेथ वो सारे इस काली कमाई में सारे के सारे साले आज आपका गोश्णा पत्र इस बारे में कोई बात नहीं